प्रधान मंत्री नरिन्द मोदी ने कहा था कि मेरी राजनीतिक सूजबूच कहती है कि मन्रेगा को कभी बंद मत करो उन्होंने ऐसा इसलिए कहा था कि वो विपक्षी दलों पर एक निशाना साध रहे थे उन्होंने कहा कि मैं ऐसी गलती नहीं कर सकता क्योंकि मन्रेगा आपकी विफलताओं का एक जीता जाकता समारक है मेरी राजनीतिक सुझबुच कहती है कि मन्रे का कभी बढ़ मत करो नवजीवन में आकार पटे लिखते हैं कि मोधी तो पहले ही खर्च कर चुके हैं अपनी अरजित राजनीतिक पूझी मौझूदा संकट से कैसे निकलेंगे वो आगे लिखते हैं कि प्रधान मंत्री नरिंद मोधी ने किया क्या उन्होंने इस योजना को स्वभाविक रूप से मरने दिया क्योंकि उनका तो दावा था कि वे लोगों को बेहतर नौकरियां प नितिन गडकरी ने कहा था कि मनरेगा को देश के एक तिहाई से भी कम जिलों तक सिमित किया जाएगा इसके अलावा एक काम और मोधी सरकार ने किया और वह यह की मनरेगा की मजदूरी के भुकतान में देरी शुरू कर दी जबकि प्रावधान यह था कि मजदूरों को 15 दि में सिवाए 5 राजियों के बाकी सभी राजियों को मनरेगा के मद में 2013 के मुकाबले कम पैसा मिला वागे लिखते हैं कि जैसे जैसे भारत की अर्थ विवस्ता कमजोर होती गई और बेरोजगारी बढ़ने लगी मोधी सरकार ने उसी मनरेगा में ज्यादा निवेश करना श इसमारक कहा था 2014-2015 में मनरेगा के मद में 32,000 करोड, 2015-16 में 37,000 करोड, 2017-18 में 55,000 करोड, 2018-19 में 61,000 करोड, 2019-2071,000 करोड और 2020 में 1,10,000 करोड रुपे का प्रावधान किया नाकामियों का इसमारक इस तरह आकार में करीब तीन गुना हो गया, इतना होने पर भी यह योजना उस आबादी की नौकरी की मांग नहीं पूरी कर पा रही है, जो बेरोजगार है मौजूदा वितवर्ष में इस अनुमान के साथ की मांग कम है, इस योजना के लिए सिर्फ 73,000 करोड रुपे का बजट रखा गया, लेकिन इस साल के पहले 5 महीने में ही कुल बजट का 80 फीजदी खर्च हो चुका है, और काम के लिए लोगों की मांग बढ़ती ही जा रही ह मन्रेगा के तहट लोगों को ग्रामीड यलाकों में कम से कम 100 दिनों के रोजगार की गारंटी 200 रुपे दिहाडी पर देने की बात है, यह गारंटी सभी रेजिस्टर परिवारों के लिए है, यानि परिवार को साल में 20,000 रुपे की आंधनी होगी इस योजना के तहट देश के 13 करोड परिवार रेजिस्टर हैं, जो की देश के कुल करीब 25 करोड परिवारों के आधे के आसपास है, 2016 में करीब 24 लाक जॉप कार्ड की कमी थी, लेकिन नोटबंदी के बाद जॉप कार्ड की संख्या 18 लाक बढ़ गई थी इसका सिधा आर्थ है कि जब आर्थिक संकट आता है तो परिशान और गरीब भारतिय मन्रेगा का ही सहारा लेते हैं जीवन चलाने के लिए एक तरफ जहां मन्रेगा में स्तिती कुछ बेहतर दिखती है, वहीं गैर मन्रेगा नोक्रियों में हाला एकदम अलग है अशोकाई उनवस्ट्री से संबन सेंटर फोर एकनोमिक डेटा एन एनलिसिस के एक अध्यन से सामने आया है कि पिछले सार मन्रेगा की मांग में डेड़ करोड की बड़ोत्री हुई है यानि नोटबंदी के बाद जितनी मांग बड़ी थी उससे आठ गुना ज्यादा लेकिन दुर्भाग से देश के बड़े राजियों में सरकारे उन लोगों को रोजगार नहीं दे पा रही है जिन्हें इसकी जरूरत है उत्तर प्रदेश में प्रती रेजिस्टर परिवार का औसतन सिर्फ 18 दिन का रोजगार मिल रहा है बिहार में सिर्फ 11 दिनों का यानि यूपी में परिवारों को सिर्फ 36 रुपए और बिहार में सिर्फ 2000 रुपए सलाना आमदनी हो रही है क्या इतने पैसे से कोई परिवार काम चला सकता है? हकीकत यह है कि 95 फीजदी के करीब रेजिस्टर परिवारों को पिछले साल 100 दिन का काम नहीं मिला यह हिस्तिती जिसमें आज हम है सेडा के सर्वे में जो दूसरी बात सामने आई वह यह है कि युवाओं को कहीं और अस्थाई रोजगार नहीं मिल रहा है और वे भी अब मनरेगा के तहट काम तलाश रहे हैं 18 से 30 वर्ष के 20 फीजदी युवा 2018 में मनरेगा के तहट काम तलाश रहे थे इनकी संख्या करीब दो गुना होकर इस साल 37 फीजदी पहुँच गई है सरकार के अपने आकड़े भी बताते हैं कि 15 वर्ष और उससे अधिक उम्रे के ऐसे लोग जो काम कर रहे हैं उनकी संख्या कुल कारेबल का 40 फीजदी है अमेरिका में ये संख्या 60 फीजदी है जबकि थाईलन्ड में 70 फीजदी चीन में 70 फीजदी से ज्यादा है भारत में काम में शामिल होने वाले लोगों का प्रत्शत पाकिस्तान और बंगला देश से भी कम है तो क्या भारती है कमजोर हैं या कामचोर हैं नहीं हकीकत यह कि काम है ही नहीं Center for Monitoring the Indian Economy CME ने कहा कि 2016 में देश की काम करने लायकाबादी में सिर्फ 42 फीजदी के ही पास काम था लेकिन 2017 में या आकड़ा 41 फीजदी पहुँच गया और इसके अगले साथ 2018 में 49 फीजदी और 2019 में 36 फीजदी आज की तारीक में जितनी भारती है काम कर रहे हैं उनकी संख्या आज से 5 साल पहले से भी कम है हाना कि इस दोरान देश की अबादी में साथ करुण का इज़ाफा हो चुका है यह समस्या ऐसी नहीं है जो आसानी जखत्म हो जाएगी क्योंकि यह आकड़े दिन बदिन खराब ही होते जा रहे हैं आकारपटे लिखते हैं कि इस सब का जितना असर पढ़ चुका है और अब भी कितना असर हो रहा है इसका पूरी तरह आकलन किया ही नहीं गया क्योंकि देश की राजनीती तो किनी और ही मुद्दे पर केंदृत है अब सवाल है कि क्या देश की अधिकतर आबादी इसी तरह खामोशी से सहन करती रहेगी वह तब जब असमानता साफ तोर पर हमारे सामने है अगर इस सवाल का जवाब नहीं है तो यह ज़रूरी हो जाता है कि देश इस बारे में बात करे चर्चा करे ना कि लोगों की सहन शिलता के जवाब देने और गुसे के फूट पढ़ने का इंतजार करे